Hello everyone, welcome to abhipedia SSC. I am Akshay Soni and I hope you all are doing well. तो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे calender का पार्ट टू। ऑलरेडी पार्ट वन हमारे चैनल पे अपलोडेड है, तो आपको आप उसको गो थ्रू कर सकते हैं फॉर बेसिक कॉन्सेप्ट। ठीक है, बेसिक कॉन्सेप्ट उसमें हम डिस्कस कर चुके हैं। आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, और इन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के साथ मैं आपसे शेयर करूंगा कि इनमें कुछ जो डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस आएंगे उनको आप कैसे टैकल करोगे, उनको सॉल्व कैसे करोगे। तो सेशन को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि abhipedia SSC ने टेस्ट सीरीज़ अनाउंस किया है फॉर 2023, जो कि एसएससी सीजीएल Tier-1 के लिए है। और ये आपके टोटल 10 जो है फुल लेंथ टेस्ट मिल रहे हैं, जिसमें कि आपको पूरे टेस्ट तो मिलेंगे ही, साथ में आपको जो भी आप उसमें परफॉर्म करोगे उसकी परफॉर्मेंस का आपको एनालिसिस भी मिलेगा। ठीक है, क्योंकि ये ऑल इंडिया टेस्ट सीरीज़ है तो आप इसके थ्रू जान सकते हैं कि आप में और टॉपर में, ठीक है, हो सकता है कि आपसे बेटर को स्कोर करने वाले हों, तो उनसे आप कंपेयर कर सकते हैं कि आप में और उनमें कितना डिफरेंस है, कहाँ पे आप जो है लैक कर रहे हैं और कहाँ पे आपको इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। ठीक है, तो ये आप ज्वाइन कर सकते हैं। और ये जो टेस्ट सीरीज है ये सिर्फ और सिर्फ पचास रुपये में, ठीक है, तो इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठा सकते हैं और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। ठीक है, और साथ में हम मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि abhipedia SSC ने एक जो है कम्युनिटी ग्रुप ग्रुप जो है बनाया है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, इसका भी आपको लिंक बायो में मिल जाएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में गिवन है कि which day is after 258 days if today is Monday. तो आपको क्वेश्चन कैसे आएगा? क्वेश्चन आएगा आपको कि आज से इतने दिनों बाद या इतने दिनों पहले, कुछ इसमें गिवन होगा, डेज गिवन होंगे, उनको आपने देखना है कि इतने दिनों बाद जो है कौन सा दिन बना। इसमें स्पेसिफिकली बताया गया 258 डेज, तो हम इसको करेंगे। तो आपने क्या करना है, ध्यान रखना है कि जब भी आपको उसमें मेंशन है कि कोई भी इसमें चीज़ आपको नहीं बताई गई है कि इसको फर्स्ट डे को इंक्लूड करना है या टुडे को इंक्लूड करना है या फर्स्ट और लास्ट डेट को इंक्लूड करना है, तो तब तक आपने उसको फर्स्ट डे को इंक्लूड नहीं करना जब तक उसमें मेंशन नहीं है। इसमें मेंशन नहीं किया गया है तो हम इसको एक्सक्लूड ही करेंगे, तो हम इसको मंडे को पहला दिन नहीं मानेंगे। इसके बाद देखेंगे कि 258 डेज के बाद क्या है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसमें हम देखेंगे 258 डेज में कितने और डेज हैं, मतलब कितने ऐसे दिन हैं जो कि वीक्स के अलावा बच रहे हैं। तो इसके लिए आपने क्या करना है, इसमें चेक करेंगे कि 258 डेज में कितने जो है वीक्स बन रहे हैं, तो वीक्स आपके यहाँ पे आ जाएंगे और नीचे जो बचा वो आपके ऑड डेज आ जाएंगे। जैसे सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, यहाँ पे कितना बच गया फोर और ये फोर्टी एट बन गया। सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू और इसमें बचा क्या सिक्स, ये सिक्स है रिमाइंडर। अब आपने करना क्या है, क्योंकि इसमें गिवन है यहाँ पे आफ्टर, तो आफ्टर के लिए आप क्या करोगे, मंडे के बाद उसको काउंट करना शुरू कर दोगे। मंडे के बाद जब काउंट करोगे, जैसे मंडे है आपका फर्स्ट डे, इसमें क्या करो छः और ऐड कर दो, तो छः ऐड करने के बाद क्या आएगा, सेवन्थ डे कौन सा बनेगा, सेवन्थ डे बनेगा संडे, ठीक है। ये आपका आएगा उस केस में जब आपको आफ्टर गिवन होगा, ठीक है। कोई भी पर्टिकुलर डे है वो उसको आज बोला गया है, तो उसके बाद जो दिन होगा वो उसमें क्या करना पड़ेगा हमें, उसमें रिमाइंडर को या ऑड डेज को आपको ऐड करना है। बट अगर आपको उसमें बिफोर दे दिया जाए तो क्या करेंगे, मान के चलते हैं जैसे इसमें बोल दिया 258 डेज, एट डेज पहले, ठीक है, आज का दिन है मंडे, तो 258 डेज पहले कौन सा दिन था, तो 258 डेज के लिए हम क्या करेंगे, आज मंडे से पहले करेंगे इसमें, तो मंडे के पहले छः दिन, छः दिन पहले क्या आएगा इसमें, अगर आप इसको माइनस करोगे, माइनस सेवन कर दो, माइनस सेवन करेंगे तो वही दिन आ जाएगा, मंडे आ जाएगा, ठीक है। बट अगर माइनस सिक्स करेंगे तो क्या आएगा, इसके पहले, इसके बाद में कौन सा दिन है, इसके बाद में आ रहा है दिन ट्यूसडे, तो ये ट्यूसडे होगा इसके 258 डेज पहले, ठीक है। तो अभी इस क्वेश्चन का क्या आंसर था, क्योंकि हमें आफ्टर फाइंड आउट करना था, तो उसमें जो आंसर है वो आपका आ रहा है इसमें संडे, ये पहली ऑप्शन इसका आंसर बन रहा है। ओके, तो ये था पहला क्वेश्चन। अब हम सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में आपको बोला गया है कि which day is after 39 days, 39 days के बाद कौन सा दिन है, ठीक है। और क्या बताया गया है, इफ टुडे इज वेडनेसडे, तो वेडनेसडे है पहला दिन, और क्या बोला गया है, including both first and last date, दोनों दिनों को इंक्लूड किया जाएगा, पहले और लास्ट दिन को, मतलब हमें पहले दिन को इंक्लूड करना है, ठीक है। पहले क्या करते थे हम, पिछला जो क्वेश्चन था उसमें हमने लास्ट दिन को इंक्लूड किया था, बट इसमें हमें पहला दिन भी इंक्लूड करना है। तो अभी क्या है, आज से 39 डेज के बाद, तो आज का दिन भी इंक्लूड होगा, तो कितने बनेंगे, टोटल बने 40 डेज। अब 40 डेज में हम चेक करेंगे कि इसमें कितने और डेज हैं, तो आप देख सकते हैं कि 35 का बनेगा, इसमें 35 डेज के बन जाएंगे 5 वीक्स, और इसके अलावा कितने दिन बचे, 5 दिन बच गए, बच गए, तो 5 डेज होंगे ऑड डेज, ठीक है। 5 ऑड डेज हैं, तो आपने करना क्या है, आपने वेडनेसडे के बाद 5 दिन को इसमें ऐड कर लेना। तो वेडनेसडे 5 दिन क्या आ जाएगा, इसमें आ जाएगा वेडनेसडे के बाद थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे, and Monday, ठीक है। तो पाँच दिन बाद क्या होगा यहाँ पे, मंडे, ऑप्शन सी जो होगा इसका आंसर बनेगा। ओके क्लियर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Which day is 32 days before today if it is Saturday. Today अगर क्या है, सैटरडे, तो हमें क्या करना है, 32 डेज पहले देखना है। तो उसमें लास्ट डे का या फर्स्ट डे का इंक्लूड करने का नहीं बताया गया, तो हमें क्या करना है, सैटरडे के पहले देखना है हमें। सैटरडे के पहले क्या आएगा, 32 डेज में आप देख सकते हैं 32 डेज में 28 डेज के तो बन गए आपके चार वीक, ठीक है। इसके अलावा आपको क्या मिल रहा है इसमें, फोर डेज जो है इसमें एक्स्ट्रा बन रहे हैं, मतलब ये ऑड डेज हैं। अब ऑड डेज जो आपको मिले यहाँ पे, तो आपने क्या करना है, आपने चेक करना है यहाँ पे इसमें आफ्टर बोला है कि बिफोर, इसमें बिफोर बोला है, तो बिफोर के लिए क्या करेंगे, क्योंकि सैटरडे आपका सिक्स डे है, ठीक है, इससे चार दिन पहले क्या होगा, चार दिन पहले कौन सा आएगा, चार दिन पहले जो होगा आपका, देखिए जैसे अगर मंडे हमारा पहला दिन है, ठीक है, ट्यूसडे सेकेंड डे है, वेडनेसडे थर्ड डे है, ठीक है, तो उसी तरह से सैटरडे अगर सिक्स डे है तो उससे चार कम कर लो, चार कम किया तो क्या आएगा, इसका आंसर आएगा ट्यूसडे, ठीक है। तो ट्यूसडे आपको यहाँ पे डी ऑप्शन में देखने को मिल रहा है। ओके, तो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये क्वेश्चन गिवन है, इसमें डेट्स दी गई हैं, तो डेट्स का क्वेश्चन भी आपका सिमिलर मैनर में होगा, बट हमें क्या करना पड़ेगा, हमें मंथ्स में देखना है कि कितने इसमें डेज हैं। अगर आपको पहला डे मेंशन किया गया है इसमें कि उसको इंक्लूड करो तो उसको इंक्लूड करना है, अगर उसको एक्सक्लूड करने के लिए बोला गया तो एक्सक्लूड कर देंगे। तो पहला इसमें बोला गया है यहाँ पे कि which day of the week, week का कौन सा दिन होगा on tenth of August 2020 if it is Sunday on eighteenth March 2020। Eighteenth March को संडे, तो हमें क्या करना है, हमें देखना है कि देखो ये पहला, ये पहला दिन है जो कि संडे बन रहा है, ठीक है, और उसके बाद जो अगस्त मंथ आ रहा है, मार्च के बाद अगस्त मंथ आता है, तो हमें क्या करना है, इसमें आफ्टर वाला कॉन्सेप्ट लगाना है और उसमें क्या किया जाएगा, जो ऑड डेज होंगे उनको ऐड किया जाएगा। तो देखिए अभी एटीन्थ मार्च 2020 इसको है आपका डे संडे, ठीक है। तो इसमें देखना है क्योंकि इसको, इस डे को इंक्लूड नहीं किया जाएगा, तो हम देखेंगे कि मार्च मंथ में कितने डेज हैं, टोटल है 31, उसमें से 18 दिन हो चुके हैं, कितने दिन बचे, तो मार्च मंथ में जो डेज बचते हैं वो है 13 दिन। अब 13 दिनों में देखना है कि और डेज कितने आए, आप देख सकते हैं इसमें 7 दिनों का एक वीक बना और 6 दिन इसमें एक्स्ट्रा है, तो 6 दिन जो बचे वो आपके और डेज हैं, ठीक है। अभी हम 13 को 13 को काउंट नहीं करेंगे, हम काउंट करेंगे इसमें 6, ठीक है। अप्रैल मंथ में आप देख सकते हैं अप्रैल मंथ में कितने डेज हैं, पूरा मंथ है तो उसमें कितने आएंगे 30 डेज, तो 30 डेज में कितने और डेज हैं, 2, ठीक है। फिर आएगा मई, तो मई मंथ में कितने हैं, 31 डेज हैं, तो उसका मतलब है उसमें आएगा 3, ठीक है। और नेक्स्ट आपका जून, जून मंथ में कितने हैं, इसमें आपके थर्टी डेज हैं, तो उसमें और डेज हैं टू, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे चार और तीन सात बन गए, इसको आप कैंसिल कर दो क्योंकि ये पूरा वीक बन गया। जब वीक बन जाए तो हमें उसकी ज़रूरत नहीं है, उसको हम कैंसिल कर देंगे, हमें चाहिए सिर्फ ऑड डेज। फिर जून के बाद जुलाई, जुलाई मंथ में आप देख सकते हैं यहाँ पे अगस्त मंथ है, इसके बाद ही है, तो जुलाई मंथ इसमें थर्टी वन डेज है तो उसमें टू डेज, और अगस्त मंथ में क्योंकि लास्ट डे है तो उसको इंक्लूड किया जाएगा, तो दस अगस्त है तो पूरे दस दिन हम इसमें इंक्लूड कर लेंगे, तो दस यहाँ पे आ गया। दस का मतलब क्या है, दस का मतलब है इसमें तीन दिन, तीन दिन एक्स्ट्रा है, सात दिन का एक जो वीक बन गया, तीन दिन एक्स्ट्रा है। तो आप देख सकते हैं इसमें तीन और दो पाँच, पाँच और छः कितने हो गए ग्यारह, ग्यारह का मतलब है सात दिनों का एक वीक बना और चार दिन जो है इसमें एक्स्ट्रा है, चार दिन और डेज है। तो चार और डेज होने पे आपने क्या करना है, क्योंकि ये डे जो है इस मंथ, इस मार्च मंथ के बाद आ रहा है, अगस्त मंथ तो आफ्टर बन रहा है, तो हमें क्या करना है, हमें संडे में चार ऐड करना है। संडे में चार ऐड कर दो, क्या आ जाएगा, मंडे, ट्यूसडे, वेंसडे, थर्सडे। तो थर्सडे जो होगा इसका आंसर आएगा, जो कि ऑप्शन बी में आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन होगा, आपने और डेज को ही इंक्लूड करना। जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है, which day of the week is on twenty fifth of November twenty twenty three if it is Friday on fifteenth August twenty twenty three, ठीक है। पंद्रह अगस्त 2023 को फ्राइडे हो अगर, इसमें इफ बोला गया, ये मैं ऐसा नहीं बोल रहा कि ये पर्टिकुलर वही डेट है, तो इसमें बोला गया कि 15 अगस्त 2023 को अगर फ्राइडे हो तो हमें बताना है ट्वेंटी फिफ्थ नवंबर 2023 को क्या होगा। तो आपने क्या करना है, सेम उसी मैनर में इस क्वेश्चन को करेंगे। 15 अगस्त है तो आपको पता है कि इसमें अगस्त मंथ में कितने डेज हैं, अगस्त मंथ में आपके 31 डेज हैं, 15 दिन बीत चुके हैं और हमें क्या है इसमें मिल कितने दिन रहे हैं, एक्स्ट्रा जो दिन बच रहे हैं इसमें वो बच रहे हैं आपके 16 दिन, और 16 दिनों में अगर आप और डेज देखोगे तो कितने बनेंगे, इसमें बनेंगे दो, ठीक है। अगस्त के बाद आएगा सितंबर मंथ, और सितंबर मंथ आपको पता है कि ये 30 डेज का है, ठीक है, पूरा कंप्लीट मंथ है, तो 30 डेज है तो उसमें कितने दिन आएंगे और डेज, दो। और उसके बाद है अक्टूबर मंथ, अक्टूबर मंथ की अगर हम बात करें तो इसमें 31 डेज हैं, तो 31 डेज होने की वजह से इसमें कितने हैं, इसमें तीन दिन आएंगे। तो आप देख सकते हो चार और तीन सात, यहाँ पे एक वीक बन गया, इसको कैंसिल कर दो, हमें इसकी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और उसके बाद कितना है यहाँ पे ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर, तो नवंबर मंथ के जितने भी दिन हैं उनको हम इंक्लूड कर लें, जो कि यहाँ पे गिवन है 25। तो 25 डेज में कितने और डेज होंगे, आप देख सकते हैं थ्री सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, तीन वीक बन रहे हैं और चार दिन एक्स्ट्रा बच रहे हैं। अब चार दिन एक्स्ट्रा जो बचे, अब आपने देखना है कि अगस्त के बाद ये मंथ आ रहा है, नवंबर मंथ, तो बाद में आ रहा है तो क्या करेंगे, उन और डेज को हम ऐड कर देंगे किस में, जो कि आपको गिवन है फ्राइडे। तो फ्राइडे के बाद चार दिन क्या आएगा, फ्राइडे के बाद आएगा Saturday, Sunday, Monday and Tuesday. तो ट्यूसडे इसका आंसर होगा, जो कि ऑप्शन बी में आपको देखने को मिल रहा है। ओके, तो इस तरह से ये क्वेश्चन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what day will be on seventeenth of July 2023 if today that is seventeenth of March 2023 it is Wednesday. ठीक है, तो जुलाई क्या बोला गया, जुलाई मंथ का फाइंड आउट करना है। मार्च मंथ में आपको ऑलरेडी गिवन है, तो मार्च मंथ का अगर हम देखें कितनी है, सेवनटीन। ठीक है, मार्च मंथ में कितने दिन बचे, सत्रह दिन हो चुके हैं, तेरह चौदह दिन बचते हैं। ठीक है, तो वो जो फोर्टीन डेज हैं आप देख सकते हो कि फोर्टीन डेज तो सेवन का मल्टीपल आ गया, तो सेवन का मल्टीपल आएगा तो दो कंप्लीट वीक बन गए, इसका मतलब है इसमें आएंगे जीरो और डेज। ठीक है, मार्च के बाद आप देखो इसमें अप्रैल मंथ, अप्रैल मंथ में कितने हैं, अप्रैल मंथ में इसमें है तीस दिन, इसका मतलब है दो और डेज। और मई इसमें कितने दिन है, इकतीस दिन, इसमें कितने और डेज हैं, तीन। और जून मंथ में आप देख सकते हैं इसमें कितने दिन हैं, थर्टी डेज, तो दो और डेज। और जून के बाद है जुलाई मंथ। अब जुलाई मंथ का आप देख सकते हैं इसमें कौन सा कितने दिन है, सेवनटीन डेज, तो सेवनटीन डेज है तो आप देख सकते हो दो वीक बन गए आपके इसमें चौदह दिन। ठीक है, फोर्टीन तक जो है दो वीक बन गए, तीन दिन एक्स्ट्रा बचते हैं, तो तीन दिन यहाँ पे लिख देते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे भी सेवन बन रहा है, ये भी हमारे लिए ज़रूरत का नहीं है तो इसको भी हम एक्सक्लूड करेंगे। बचा तीन, क्योंकि मार्च के बाद ये आ रहा है तो इसका मतलब है कि यहाँ पे हम तीन को ऐड करेंगे किस डे में, वेडनेसडे में। वेडनेसडे के बाद क्या आएगा, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, तो सैटरडे आपको मिल रहा है बी ऑप्शन में। ओके, तो ये इसका आंसर होगा। अब ये क्वेश्चन देख सकते हैं, इसमें आपको गिवन है यहाँ पे कि which day will be on seventeenth July 2023। अगर today that is on seventeenth March 2014 it is Wednesday. ठीक है, अब ये वेंसडे दिया गया है। ठीक है, 2014 की बात कर रहे हैं और कौन सा दिया है यहाँ पे 2023। तो इस क्वेश्चन को देखो, अभी आपको क्या करना है, इसमें 2014 मार्च की अगर हम बात करें, सेवनटीन्थ ही मार्च की बात करें, तो ये क्या मिल रहा है आपको, यहाँ से आप क्या करोगे, ऑड डेज देखोगे। ऑड डेज किसके, पूरे साल के। अब 2014 से अगर 15 तक देखें मार्च तक, तो कितने डेज आए, इसमें आ गए 365 डेज। तो 2015 तक अगर यहाँ पे देखें तो इसमें सेवनटीन्थ मार्च तक ही आपको 365 डेज में कितने आ, मिल रहे हैं, इसमें 52 वीक्स कंप्लीट और एक और डे मिल रहा है। ठीक है, क्योंकि ऑर्डिनरी ईयर में ही काउंट हो रहा है, 365 दिन ऑर्डिनरी ईयर। अब 2015 से जब आप 16 में जाओगे तो आप देखोगे इसमें कि 16 का जो फरवरी मंथ है वहाँ पे एक दिन एक्स्ट्रा बन रहा है। इसका मतलब है कि यहाँ पे तीन सौ छियासठ दिन हो गए। अब 366 डेज होने की वजह से क्या मिल रहा है, यहाँ पे आपको दो और डेज मिल रहे हैं। इसमें एक और डे था, यहाँ पे दो और डेज। और 16 से अगर 17 पे जा रहे हो तो कितने मिल रहे हैं यहाँ पे, इसमें मार्च से मार्च तक है तो ओनली 65, 365 डेज, तो यहाँ पे एक दिन मिल रहा है। अब 17 से 18 इसमें एक मिल रहा है, एक और डे। 18 से जब आप 19 पे जाओगे तो 18 से 19 इस तरह से मैं कर रहा हूँ उसमें, तो यहाँ पे भी आपको एक मिल रहा है। और 19 से जब आप 20 पे जाओगे तो यहाँ पे कितने मिल रहे हैं, इस जगह पे भी आपको दो और डेज मिलेंगे, क्योंकि यहाँ पे भी सेम ही कॉन्सेप्ट लगेगा, मार्च से मार्च तक, तो उसमें फेब मंथ का जो 29 फेब है वो ऐड हो जाएगा, तो दो मिल रहे हैं इसमें। अब देखिए 20 से 21 और 21 से 22 और 22 से 23, ठीक है, थोड़ा सा मैं सिर्फ जब मैंने ज़्यादा शिफ्ट कर लिया है, तो 20 से 21 में क्या हो रहा है इसमें, इसमें आपको एक और डे मिलेगा, 21 से 22 में एक और डे और 22 से 23 में आपको एक और डे। आपने क्या करना है, आपने देखना है कि यहाँ पे कहीं पे 7 तो नहीं बन रहा, जब 7 बनेगा तो उसको हम एक्सक्लूड कर देंगे। जैसे 1 3 4 5 6 7 8 9 10 11, 11 का मतलब 11 डेज आ गए, इसका मतलब है एक वीक कंप्लीट बन गया। और उसके अलावा कितने दिन बचे, 4 दिन एक्स्ट्रा बचे। अब ये जो 4 दिन हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि मार्च में दिया है 2014 का, ये वेंसडे है। अगर हम सेवनटीन्थ ऑफ मार्च 2023 को देखें तो उसमें कौन सा दिन आएगा, पहले हमें ये डे, डे निकालना है। तो क्या आएगा यहाँ पे 4 ऐड कर दो, वेंसडे के बाद क्या आएगा, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Sunday आएगा इसका इस दिन संडे आ रहा है, ठीक है। अब आप देख सकते हैं यहाँ पे संडे इसमें मिल रहा है, हमें जाना है कहाँ तक, जुलाई तक। अब हमें इसमें आगे वही कॉन्सेप्ट को यूज़ करना है। अब हमें ये दिन पता चल गया, हमें बताना है इसमें से सेवनटीन्थ ऑफ जुलाई। तो क्या करेंगे, मार्च के कितने दिन बचे इसमें, इसमें बच रहे हैं आपके 14 दिन। 14 दिन का मतलब है 0। अप्रैल मंथ की बात करें तो अप्रैल मंथ में बन रहे हैं 2 दिन, ठीक है। और मई मंथ में कितने बन रहे हैं, इसमें भी आपके 3 दिन बन रहे हैं। और जून मंथ के 2, ये आपका 7 दिन कैंसिल हो गया। और कितने दिन बचे अभी, देखो जून के बाद जुलाई आ रहा, और जुलाई मंथ में अगर हम देखें तो कौन सा दिन है, 17। तो 17 का मतलब है 17 दिनों में आपके 3 ऑड डेज बनते हैं, ठीक है, क्योंकि 2 वीक बन गए, तो ये 3 बचा। अब आपने करना क्या है, संडे के बाद उसको 3 ऐड कर लेना। संडे के बाद 3 क्या आ जाएगा, मंडे, ट्यूसडे एंड वेंसडे। तो वेंसडे जो होगा इसका आंसर आ गया। ये थोड़ा लेंथी क्वेश्चन था, इसको आपको इसमें काउंट करना पड़ना था, क्योंकि डेज भी हमें फाइंड आउट करने हैं, अब ईयर वाइज भी हमें इसमें और डेज फाइंड आउट करना पड़ा, ठीक है। तो इस तरह से ये क्वेश्चन हुआ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो इसमें, what day will be on tenth of Feb 2024 If today that is on tenth of Feb 2023, it is Friday. Tenth of Feb 2023 की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे टेंथ ऑफ फेब 2023 से हमें क्या करना है, टेंथ ऑफ फेब 2024 तक जाना है। कितने डेज बने इसमें बने, इसके बाद क्योंकि इस दिन को हम इंक्लूड नहीं करेंगे तो कितने दिन बने, 365 डेज, मतलब एक और डे। तो जो दिन इसमें है उसमें क्या करेंगे, एक दिन एक्स्ट्रा कर लेंगे। एक दिन एक्स्ट्रा जब आप जोड़ोगे इसमें, इस दिन फ्राइडे था तो उसमें क्या आ जाएगा, इसमें सैटरडे आ जाएगा, ठीक है। तो सैटरडे इसका आंसर है। अब ये क्वेश्चन दिया गया है कि which year has the same calendar as 2023, किस ईयर का जो है सेम calender ईयर है 2023 का। तो मैं आपको बता दूं, इसमें कुछ आप शॉर्ट ट्रिक्स भी यूज़ कर सकते हैं और साथ में आपको जो मैं एक यूनिवर्सल मेथड बताऊंगा वो भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखो, जो लीप ईयर होता है वो लीप ईयर रिपीट करता है प्लस ट्वेंटी एट ईयर्स के बाद, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल के लिए ईयर 2000 वो कब रिपीट करेगा, वो रिपीट करेगा अभी 2028 में, ठीक है। हमें 28 ईयर्स बाद उसमें मिलेगा सेम calender, ठीक है। लीप ईयर प्लस वन, तो लीप ईयर के जस्ट बाद वाला ईयर, एग्जाम्पल के लिए 2001, तो 2001 जो है कब रिपीट करेगा, वो करेगा सिक्स ईयर्स के बाद। अगर आप रिसेंट एग्जाम्पल लें तो कौन सा बनेगा, 2020 आपका आ गया, ये लीप ईयर, लीप ईयर के जस्ट बाद 2021, आगे क्या बनेगा, ये 21 है, ठीक है, ये 2020 था, तो ये कब रिपीट करेगा, ये करेगा 2048 में, ये कब रिपीट करेगा 2027 में, इसमें सात छः ऐड कर देंगे तो 27 में ये बनेगा, रिपीट करेगा। अगर हम 2022 की बात करें जो कि क्या बना, लीप ईयर प्लस टू, या 2023 की बात करें तो वो क्या बनेगा, लीप ईयर प्लस थ्री, ठीक है। तो वो कब रिपीट करेगा, वो करेगा इसमें ये प्लस इलेवन ईयर्स के बाद रिपीट करेंगे, प्लस इलेवन ईयर्स दोनों ही इसमें रिपीट करेंगे, ठीक है। जैसे 2022 की अगर एग्जांपल लें तो वो कब रिपीट करेगा, 11 जोड़ दो उसमें 2033, और 2023 कब रिपीट करेगा, इसमें 11 जोड़ देते हैं 2034, ठीक है। तो इस तरह से इनका आएगा, ये रिपीट का है, ठीक है, ये शॉर्टकट है, इसका यूज़ कर सकते हैं। बट अभी देखिए आप यहाँ पे अगर इसका यूज़ करें 2023 बताया गया, हमें क्या देखना है, 2023 क्या 2028 में रिपीट करेगा, नहीं, क्योंकि वो कब करेगा 2034, इसके बाद की ईयर। 2025 में रिपीट करेगा, नहीं। 2023, 2024 में भी रिपीट नहीं करेगा। ध्यान रखना है कि कभी भी लीप ईयर ऑर्डिनरी ईयर में रिपीट नहीं करेगा और ऑर्डिनरी ईयर लीप ईयर में रिपीट नहीं करेगा, ठीक है। तो उसके नेक्स्ट नंबर जो उसमें रिपीट करेगा। अब देखिए 2017, तो इसमें आप इसको अप्लाई कर सकते हैं।
जैसे यहाँ पे इसका पिछला ईयर अगर प्रीवियस ईयर देखें तो कौन सा बना है, 2016, जो कि क्या है, एक लीप ईयर है। और लीप ईयर के जस्ट बाद अगर इसमें लीप ईयर प्लस वन करें तो 2017 बना। और ये कौन से साल जो है रिपीट करेगा, इसमें अगर मैं 6 ऐड कर देता हूँ तो 2023 में रिपीट करेगा। ये तो था शॉर्टकट, ठीक है, शॉर्टकट का आपने यूज़ किया। सेकंड आप मेथड देख सकते हो, ये मेथड आप हर जगह अप्लाई कर सकते हो। जैसे एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे हम करते हैं इसमें 2017 से इसको हम काउंट करना शुरू करेंगे, तो हम इस ईयर को इंक्लूड नहीं करेंगे, इसके बाद के ईयर में देखेंगे। तो 17 है, 18, 19, 20, 21, 22, 23, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आएगा, इसमें कितने जो है ऑड डेज हैं, 18 में आप देख सकते हैं इस ईयर में आपको एक ऑड डे मिलेगा, इसमें भी आपको एक ऑड डे मिलेगा। और क्योंकि 2020 एक लीप ईयर है तो लीप ईयर में आपको दो ऑड डेज मिलेंगे, और इसमें एक ऑड डे, इसमें एक ऑड डे, इसमें भी एक ऑड डे, ठीक है। तो सभी में, बाकी में सिर्फ 2020 को छोड़ के आपको बाकी में एक ऑड डे मिल रहा है। अगर आप इसको ऐड करोगे 1 2 4 5 6 7, ये 7 बन गए। 7 का अगर मल्टीपल आ गए, 7 के अगर मल्टीपल्स आ जाएं तो उसका मतलब है वो जो ईयर है वो रिपीट करेगा, इस ईयर में रिपीट करेगा। तो 2017 कब रिपीट किया, 2023 में। एक और चीज़, क्योंकि हमने पिछले सेशन में हमने डिस्कस किया था आ, कोई भी पर्टिकुलर डे फाइंड आउट करने, कोई भी डेट आपको दे दी जाए उसमें पर्टिकुलर डे फाइंड आउट करने के लिए, ठीक है। तो इसमें हम क्या करेंगे, उसी मेथड को यूज़ करेंगे, क्योंकि यहाँ पे 2017 सॉरी 2023 इसमें कोई भी आपको डेट नहीं दी गई है, ना ही मंथ दिया गया, हमें दिया गया ईयर, और उसी में हमें क्या मिल रहा है, लीप ईयर, और उसी में हमें मिल रहा है सेंचुरी कोड। अब ईयर कितने हैं, ईयर हैं आपके पास यहाँ पे 23। तो इसमें आपने क्या करना है, ये मेथड आप हर जगह अप्लाई कर सकते हो, year leap year plus century code, ठीक है। तो ईयर कितना बन रहा है, ईयर है 23, लीप ईयर कितने हैं, लीप ईयर आप देख सकते हैं, ये लीप ईयर नहीं है, इसके प्रीवियस लीप ईयर नहीं है, इसके प्रीवियस देखें वो भी लीप ईयर नहीं है, पर 2020 तो लीप ईयर है। तो 2020 जब अगर हम 20 को डिवाइड करेंगे 4 से तो कितने पे जाएगा, वो 5 पे जाएगा, तो 5 लीप ईयर्स हैं इसमें, ठीक है। या 23 को अगर आप डिवाइड कर दो 4 से तो यहाँ पे क्या जो ये क्वोशंट आता है, जो ये भागफल आता है, ये लीप ईयर होते हैं, तो 5 लीप ईयर है। और सेंचुरी कोड, क्योंकि 2000 से 2099 जो है इसका कोड क्या बन रहा है, इसका कोड बनेगा 6, इसका कोड यहाँ पे हम 6 यूज़ करेंगे। तो इसमें हम क्या करते हैं, इसमें 6 यूज़ कर लेते हैं।
अब इसमें अगर आप देखोगे इसमें कितने ऑड डेज हैं, इसमें हैं दो ऑड डेज, और पाँच और दो को अगर मैं मिला दूं तो उसको कैंसिल किया जा सकता है। छः बचा तो छः को आपने क्या करना है, छः इसमें यहाँ पे मान के चलते कि 23 का यहाँ पे सिक्स कोड मिल रहा है हमें, सिक्स ऑड डेज। अब इसमें चेक करेंगे 2017 में सेम चीज़, ठीक है। तो 2017 आप देख सकते हैं इसमें ली जो है ईयर्स कितने, सेम आप फॉर्मूला इसमें यूज़ करेंगे तो इसमें लीप ईयर्स हैं इसमें 17, लीप ईयर्स कितने हैं, इसके जस्ट पीछे लीप ईयर ही था तो उसमें कितने लीप ईयर आए, अगर फोर से डिवाइड करूँगा तो कितना आएगा फोर। और इसमें आप देख सकते हैं कि ये भी आपका 2000 लेके 2099 तक है, तो इसके कितने डेज बनेंगे, इसके जो है इसका सेंचुरी कोड बनेगा सिक्स। अब आप देख सकते हैं छः और चार दस, और सत्रह दिनों में कितने और डेज हैं, सत्रह दिनों में तीन, और इसमें कि-, कितने हैं, दस दिनों में कितने बनेंगे, इसमें भी आपके तीन में, तीन और तीन छः, तो ये छः बन रहा है आपका, जिसमें ये जो है ऑड डे जो सेम आएंगे वो आपका ईयर सेम होगा। तो 2023 2017 में आपका सेम ईयर है, ठीक है, सेम calender ईयर है आपका, रिपीट करेगा। ओके, तो ये थे कुछ क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किए। अभी हम डिस्कस कर लेते हैं abhipedia माइक्रोवर्स के बारे में, माइक्रो कोर्सेज के बारे में, जो कि abhipedia के पहल है। अगर आप पूरा कंप्लीट पैकेज नहीं लेना चाहते तो आप जो है छोटे-छोटे कोर्सेज की फॉर्म में आप ले सकते हैं, परचेज कर सकते हैं फ्रॉम abhipedia पोर्टल। तो आपको करना क्या है, मैं आपको डायरेक्टली इस पर लेके चलता हूँ, पोर्टल पे लेके चलता हूँ आपको। तो ये पोर्टल है आपके सामने यहाँ पे। अब इसमें आपको क्या करना है, इसमें एग्ज़ाम को चूज़ करना है। तो यहाँ पे एग्ज़ाम है SSC CGL, हमने इसको चूज़ कर लिया। और इसके बाद आपको यहाँ पे माइक्रो कोर्सेज पे जाना, माइक्रो वर्स पे जाना है, माइक्रो वर्स पे गए। और आप अगर अपना काउंसलिंग सेशन बुक करना चाहते हो, फ्री काउंसलिंग सेशन, तो आप यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डाल सकते हैं। आप चाहते हो कि हमारा मेंबर आपसे बात करे तो यहाँ पे कॉल मी पे क्लिक करें, या अगर आप व्हाट्सएप पे चैट करना चाहते हो तो व्हाट्सएप पे यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे सब्जेक्ट्स हैं, general studies, current affairs, computer GK, quantitative aptitude, logical reasoning. अब लॉजिकल रीजनिंग पे अगर आप क्लिक करोगे तो इसमें आपको टोटल जो बंडल है वो 2940 का मिल रहा है। अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरा ऑलरेडी बाकी जो मैंने टॉपिक्स कर लिए हैं, कुछ स्पेसिफिक टॉपिक्स में मुझे प्रॉब्लम आ रही है, जैसे एग्जांपल के लिए सिलोजिज्म, ठीक है, इसमें मुझे प्रॉब्लम आ रही है, तो मैं क्या करूँगा, मैं उसको सिर्फ इसी को मैं जो परचेज़ करूँगा, बाकी पूरा पैकेज नहीं परचेज़ करूँगा, ठीक है। तो इसमें आप देख सकते हैं इसमें तीन वीडियो लेक्चर्स हैं, इसमें कि आपको कंप्लीट कोर्स के बारे में, कंप्लीट जितने भी इसमें टाइप्स बनते हैं वो सारे बताए गए। सेकंड, इसमें एक वेब नोट है, और 234 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। बहुत सारे क्वेश्चन हैं जिसके थ्रू आप जो है अपना बेस स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं और किसी भी एग्जाम को क्रैक करने के लायक बन सकते हैं। ठीक है, आपको यहाँ पे अगर अपना कुछ ट्रायल देखना है, ट्रायल के लिए आप क्या कर सकते हैं, इसमें अपना सिक्स मिनट का ट्रायल लगा सकते हैं। ठीक है, और इसमें चेक कर सकते हैं कि किस तरह का आपका कोर्स है, क्या क्या चीज़ें इसमें अवेलेबल है। ठीक है, इसी तरह से आपको बहुत सारे इसमें जो पैकेजेस मिलेंगे इसमें छोटे छोटे कोर्सेज के, जैसे क्लॉक्स का हो गया, calender का हो गया। जैसे calender जो अभी हमने रिसेंटली किया अभी इसी क्लास में, तो ये सिक्सटी रुपीज़ का, इसमें तीन वीडियो लेक्चर्स, एक वेब नोट और one forty six multiple choice question, almost सारे क्वेश्चन इसमें कवर किए गए। ठीक है, तो अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन वैल्यूबल लगे तो आप Micro Courses का को परचेज कर सकते हैं और please be sure to join our test series. और हमारे जो आ, हमने कम्युनिटी ग्रुप बनाया है आ, इसमें व्हाट्सएप है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। एंड इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। That is all for now, thank you so much.